नमस्कार बच्चों, मैं डिम्पल सैनी लेकर आई हूँ आप सभी के लिए संस्कृत के ऑनलाइन क्लास। तो आप सभी का बहुत बहुत अभिनंदन करती हूँ आपके इस क्लास में। तो बच्चों देखिए, आज हम यहाँ पर UP BOARD 10th class Sanskrit में हमारी जो तीसरी बुक है, बुक नंबर थर्ड, जिसका नाम है संस्कृत कथा नाटक कौमुदी, आज वो स्टार्ट करने वाले हैं क्योंकि पद्य पीयूष हमारी हो चुकी है, संस्कृत गद्य भारती हो चुकी है, पद्य पीयूषम हो चुकी है और जो व्याकरण है उसके भी काफ़ी कुछ टॉपिक हो चुके हैं। एक दो टॉपिक और बचे हैं वो भी हम करवा लेंगे, जिसमें आपका निबंध है, प्रश्न निर्माण है और वाक्य प्रयोग है। ठीक है, <clears throat> आज हम यहाँ पर संस्कृत कथा नाटक नाटक कौमुदी, ठीक है, संस्कृत कथा नाटक कौमुदी का फर्स्ट चैप्टर जिसका नाम है महात्मनः संस्मरणानि। महात्मा नाम, सबसे पहले तो महात्मा किसे बोलते हैं? महात्मा गांधी को, यानी कि बापू को, यानी कि मोहनदास करमचंद गांधी जी को। जो गांधी जी हैं उनके संस्मरण यहाँ दिए गए हैं। अब आपको पता है कि संस्मरण क्या होते हैं, उनके जीवन की घटित कुछ यादें, उन यादों को यहाँ पर संजोया गया है। कुछ ऐसे पॉइंट लाए गए हैं, कुछ पहलू लाए गए हैं उनके जीवन का, उनके जीवन के कुछ समय लाए गए हैं जो उन्होंने हमारी आज़ादी के योगदान में और शुरुआत में उनके जीवन से जुड़ी हुई कुछ ऐसी बातें जो उनके जीवन परिचय को लेकर है या उनके माता-पिता को लेकर है, या फिर जब वे पढ़ने के लिए साउथ अफ्रीका गए थे तब उनके साथ क्या-क्या घटित हुआ था, तो वो सारी चीज़ें इस चैप्टर में दी गई है। तो यहाँ पर महात्मनः संस्मरणानि में सबसे पहला आपका नाटक है, सबसे पहला आपका चैप्टर है, इसमें महात्मा गांधी के जीवन के बारे में कुछ संस्मरण दिए गए हैं, कुछ प्रेरक प्रसंग दिए गए हैं, उन प्रेरक प्रसंग को हम यहाँ पढ़ेंगे। देखिए बच्चों, ये एक जानकारी मैं आपको दूंगी कि आपका ये जो चैप्टर है संस्कृत में लिखा हुआ है, लेकिन हम यहाँ पर उसके पूरे सारांश को पढ़ लेंगे, साथ में ही आ, उसके प्रश्न उत्तर है या फिर इसमें जो क्वेश्चन आंसर आते हैं, मतलब इस पार्ट से रिलेटेड जो आपका एग्जाम में आने वाले हैं वो इस तरह से आएगा कि जो भी नाटक के पात्र है, यानी कि एक नाटक एक नाटक के अंदर या तो दो पात्र है या तीन पात्र है, उनका चरित्र चित्रण पूछा जाएगा और वो तो अधिक मार्क्स का होगा, यानी कि एक दो मार्क्स का नहीं, ज़्यादा मार्क्स का होगा। ठीक है, उसके बाद में वन लाइन क्वेश्चन आंसर पूछे जाएंगे तो वो भी यहाँ पर दिए गए हैं। उसके बाद में एमसीक्यू पूछे जाएंगे तो वो भी यहाँ पर ले लिए गए हैं। तो सबसे पहले हमने क्या किया है कि पूरे चैप्टर का हिंदी अनुवाद न करके हम हमने उसको पूरे सारांश के तौर पर ले लिया है। उसके बाद चरित्र चित्रण। अब महात्मना संस्मरणानि में केवल एक ही व्यक्ति यानी कि महात्मा गांधी के बारे में बताया है। अब महात्मा गांधी के जीवन से जुड़ी हुई और उनके प्रेरक प्रसंग यानी कि संस्मरणों को लिया गया है, इसलिए यहाँ महात्मा गांधी के चरित्र चित्रण करेंगे कि वो किस तरह का व्यक्तित्व थे उनका और क्या-क्या बिंदु थे उन चरित्र चित्रण में, ये सारी चीजें आज हम यहाँ पर कर लेंगे। उसके साथ ही देखिए बच्चों, अगर अगले चैप्टर आपको जिस तरह से भी पढ़ने हैं कि मैम आप कोई बात नहीं, आप हमको एक बार रीडिंग करके बता दीजिए कि मैम हमको संस्कृत भाषा में भी पढ़ना है, आप फिर सारांश बता दीजिए बता दीजिए तो आप एक बार कमेंट बॉक्स पर लिखकर ज़रूर बताइएगा मुझे कि आपको किस तरह से पढ़ना है। अगर आपको सारांश के तौर पर ही समझ में आता है तो हम ऐसे ही चलेंगे, क्योंकि हमने जो संस्कृत का सिलेबस है लेट स्टार्ट किया था बच्चों, और लेट स्टार्ट करने की वजह से ये अभी थोड़ा लेट चल रहा है। तो मैं चाहूँगी कि हम सारांश पढ़ लेते हैं, क्वेश्चन आंसर पढ़ लेते हैं, और अनुवाद, वो सारांश जो है वो पूरा एक तरह का अनुवाद ही हो गया है, ठीक है। तो इस तरह से पढ़ना है या आपको अनुवाद के साथ पढ़ना है, वो थोड़ा सा मुझे बता दीजिएगा। तो देखिए, आज हमारी जो क्लास है यहाँ पर महात्मा गांधी के जीवन परिचय को लेकर है या उनके संस्मरण को लेकर है। तो सबसे पहले हम यहाँ सारांश के तौर पर पढ़ेंगे कि सारांश क्या कह रहा है कि आपका जो पाठ का पूरा अनुवाद है वो क्या है, ठीक है। तो स्टार्ट करते हैं हमारी क्लास जिसका नाम है महात्मनः संस्मरणानि, और ये वन शॉट में क्लियर होगा बच्चों। सबसे पहले परिचय दिया गया है, आप अपनी बुक में देखिएगा, आपको यहाँ पर ऐसे ब्रैकेट में कोई एक परिचय दिया गया होगा कि जिसमें महात्मा गांधी के बारे में बताया गया है कि ये जो पाठ कहाँ से लिया गया है और इसमें किस व्यक्तित्व के जो धनी है, मतलब किस व्यक्ति को यहाँ पर प्रस्तुत किया गया, उसके संस्मरण को प्रस्तुत किया गया है, ठीक है। तो देखिए, प्रस्तुत पाठ के संस्मरण मुख्यतः बापू नामक पुस्तक पर आधारित है। कौन सी पुस्तक पर आधारित है? बापू। अभी जो संस्मरण है ये कहाँ से लिए गए हैं? बापू नामक एक किताब है। अब देखिए, महात्मा गांधी के विषय में कई लेखकों ने अपने अपने विचार व्यक्त करे हैं, कईयों ने खंड काव्य लिख दिए हैं और कईयों ने निबंध लिखे हैं, कईयों ने उनके प्रेरक प्रसंग की पूरी किताब लिख डाली है। तो यहाँ पर सबके अलग अलग नाम है, तो हम अलग अलग नामों में हमें यहाँ पर कौन सा नाम पढ़ना है? बापू नामक एक पुस्तक है, उस पुस्तक से ये संस्मरण लिए गए हैं। इसमें महात्मा गांधी के जीवन संबंधी कुछ संस्मरण दिए गए हैं, जिनमें महात्मा गांधी की सत्यनिष्ठा, अपूर्व दृढ़ता, अतुलित साहस तथा लक्ष्य प्राप्ति, क्या है ये? लक्ष्य प्राप्ति के लिए प्रत्येक अपमान को सहन करने की क्षमता आदि विशिष्ट गुणों की झांकी मिलती है। क्या क्या महात्मा गांधी ने बहुत से अपमान सहन करे थे? जब वे पढ़ने के लिए साउथ अफ्रीका गए थे तब भी उन्हें अपमान सहन करना पड़ा था। तो ऐसे अपमान सहन करने वाले जो सहनशील व्यक्ति होता है, यानी कि उन्होंने अहिंसा का मार्ग अपनाया था, और अहिंसा का मार्ग अपना के लिए, अपनाने के लिए सबसे पहले आपको सहनशील बनना पड़ेगा। तो ये सहिष्णुता और सहनशीलता ही एक व्यक्ति को महान व्यक्ति बना सकती है। तो यहाँ पर भी महात्मा गांधी को इस सहनशीलता ने महान व्यक्ति बना दिया। अब पढ़ते हैं यहाँ पर हम पाठ का सारांश। तो पाठ के सारांश में सबसे नंबर वन का जो बिंदु आता है वो आता है जन्म, कि उनका जन्म कहाँ हुआ था पहले आपको ये बताना है। आपकी जो किताब है उसमें जो फर्स्ट चैप्टर है उसमें भी सबसे पहले उनके जन्म का विवरण दिया गया है। तो यहाँ हम हिंदी में जन्म का विवरण पढ़ रहे हैं कि मोहनदास करमचंद गांधी का जन्म पोरबंदर नामक नगर में हुआ था। इनके पिता, अब ये पोरबंदर कहाँ पर है बच्चों? गुजरात में है। कहाँ पर है? गुजरात में।
इनके पिता का नाम करण करमचंद गांधी तथा माता का नाम पुतलीबाई था। मोहनदास पर अपने माता पिता की सत्यनिष्ठा, निर्भयता आदि गुणों का प्रभाव पड़ा। आरंभ से, प्रारंभ से ही वे एक अध्ययनशील बालक थे। कैसे थे? अध्ययनशील, यानी कि पढ़ाकू, पढ़ाकू थे बिल्कुल, है ना, इसलिए आज वो इतने महान गिने जाते थे। तो ये तो हो गई हमारे जन्म की बात। आगे चलते हैं सत्यवादिता। दूसरा जो पॉइंट आता है वो हमारा क्या आता है? सत्यवादिता। कि सत्यवादी कैसे थे, उनके ऊपर सच का, सत्य का प्रभाव बहुत ज्यादा था, तो वो कैसे था, ठीक है। एक बार गांधी जी ने हरिश्चंद्र नाट, नामक नाटक देखा। हरिश्चंद्र नाटक बहुत ही अच्छा नाटक है, प्रेरणादायक है और राजा हरिश्चंद्र को रिप्रेजेंट करता है कि राजा हरिश्चंद्र की सत्यवादिता की बात कही जाती है। कई बार हम ऐसे उलाहना देते हैं ना कई लोगों को, वो सच बोलते हैं तो बोले भाई हरिश्चंद्र मत बनो, तुम हरिश्चंद्र की औलाद मत बनो या हरिश्चंद्र के वंशज मत बनो, मतलब तुम हरिश्चंद्र जैसे गुणों वाले मत बनो, ज्यादा सत्य मत बोलो। इसका मतलब जो हरिश्चंद्र थे वो कैसे थे? सत्य पर अडिग रहते थे, ठीक है। तो उन हरिश्चंद्र नामक नाटक देखा, इस नाटक से उन्होंने हरिश्चंद्र के समान ही सत्यवादी और सच्चरित्र बनने की प्रेरणा प्राप्त कर ली। किन से प्राप्त करी? हरिश्चंद्र से। ये राजा हरिश्चंद्र थे, उनकी सत्यवादिता और जो सच्चरित्र के प्रेरणा गुण थे, उन गुणों को उन्होंने अपने जीवन में धारण किया। किन्होंने? महात्मा गांधी जी ने। तो यहाँ पर यह बात बताई गई है। एक बार विद्यालय में छात्रों के भाषा ज्ञान की परीक्षा लेने के लिए, किसकी? भाषा ज्ञान की। भाषा ज्ञान यानी कि उनको वर्ण विषय के बारे में क्या जानकारी है, उनको वर्ण अंतरण के बारे में क्या जानकारी है, वर्णों के विन्यास के बारे में उनकी क्या जानकारी है, ये सारी परीक्षा लेने के लिए गाइल्स नामक इंस्पेक्टर आया। आप इंस्पेक्टर को एक शिक्षक के रूप में भी लिख सकते हो कि निरीक्षक कौन होते हैं, शिक्षक होते हैं। अब जब भाषा ज्ञान की जानकारी लेनी है तो वो निरीक्षक के रूप में जो प्रस्तुत हुए हैं यहाँ पर वो कौन है? गाइल्स नामक एक शिक्षक या इंस्पेक्टर या निरीक्षक। हम इन्हें निरीक्षक भी बोल सकते हैं। क्या बोल सकते हैं? निरीक्षक। जो जांच पड़ताल करने वाला होता है उसको इंग्लिश में इंस्पेक्टर बोलते हैं। गांधी जी पांच शब्दों में से एक कैटल शब्द शुद्ध नहीं लिख सके। कैटल शब्द था वो शुद्ध नहीं लिख सके। अध्यापकों के कहने पर उन्होंने नकल नहीं की। इससे वे शिक्षकों के कोप भाजन और छात्रों में उपहास के पात्र बन गए। कोप भाजन का मतलब होता है, क्या होता है कि शिक्षकों के क्रोध के अधिकारी हो गए। क्रोध के अधिकारी यानी कि अब टीचर्स जो थे, क्या हुआ था कि जब कैटल शब्द वो नहीं लिख पाए थे तो उनको टीचर्स ने कहा, बच्चों से लेकर कहा कि भाई आप एक काम करिए, किसी की चीटिंग करके आप इस कैटल को सही लिख दीजिए। लेकिन गांधी जी का तो हरिश्चंद्र, गांधी जी के तन मन के ऊपर हरिश्चंद्र का पूरा प्रभाव था। वे सत्यवादी थे, सच्चरित्र का जीवन जीना चाहते थे, उनके प्रेरणादायी हो गए थे, यानी कि प्रेरण, उनसे प्रेरणा ली थी उन्होंने हरिश्चंद्र नाटक से, तो वे तो सत्य पर अडिग थे। उन्होंने कहा नहीं मैं नहीं लिखूंगा। तो इससे क्या हुआ, जो शिक्षक थे वो थोड़े से नाराज हो गए। किससे?
गांधी जी से, ठीक है, महात्मा गांधी से। और जो छात्र लोग थे वो सब उनका मजाक बनाने लग गए कि कैसा है देखो चीटिंग करवा रहे फिर भी चीटिंग नहीं कर रहा है, और आप लोगों को और हमको चीटिंग करा ले तो नहीं करेंगे क्या? नहीं, हमें नहीं करना है, क्योंकि आज हम नकल करके लिख लेंगे, लेकिन कल यही अगर प्रश्न हमारे जीवन में आया तो हम क्या करेंगे? अनुभव के आधार पर लिखिए, जो आता है वह लिखिए, नहीं आता है तो उसका उत्तर घर जाकर देखिए कि हमें इस प्रश्न का उत्तर नहीं आया था, वो क्यों नहीं आया था। और उस समय जब आप उस प्रश्न के उत्तर को देखोगे ना और पढ़ोगे और समझोगे, वो उत्तर आप जीवन में कभी नहीं भूल सकते हो बच्चों, कभी नहीं भूलोगे। जो प्रश्न, जिस प्रश्न का उत्तर आप नहीं लिख पाए थे, उस प्रश्न का उत्तर अगर आपने घर आकर खोजा, उस उत्तर को कभी जीवन में नहीं भूलोगे। तो कोई बात नहीं, एक मार्कशीट में नंबर कम आए हैं कोई दिक्कत नहीं, लेकिन आप आपने अपने जीवन में उस प्रश्न के उत्तर को इस तरह से धारण कर लिया है कि वो कभी भी हटने वाला नहीं है। तो ऐसे ही महात्मा गांधी ने भी उस जो कैटल शब्द था उसको चीटिंग करके नहीं लिखा, नकल करके नहीं लिखा। तो टीचर्स जो थे वो नाराज हो गए और जो बच्चे थे वो उन पर हंसने लगे। फिर भी फिर भी ये धोखा देकर सत्य को नहीं छिपाना चाहते थे। बाद में अपनी सत्यनिष्ठा से इन्होंने अपने शिक्षकों और सहपाठियों के, के सहपाठियों के भी प्रिय हो गए। फिर बाद में धीरे धीरे सभी को पता चला कि सत्य पर अडिग रहने वाला व्यक्ति है, सत्य का पालन करने वाला व्यक्ति है, सच्चरित्र है, इनका चरित्र कैसा है, सत्य पर अडिग है। तो जो बच्चे थे वो और जो टीचर्स थे वो उनको पसंद करने लग गए। धीरे धीरे वो उनके प्रिय बनने लग गए कि ऐसे सच्चे बच्चे को कौन पसंद नहीं करता। स्टार्टिंग में जरूर उनका लगता है कि भाई हाँ ये बच्चा सत्य है, जैसे कैटल शब्द नहीं लिख पाए और उन्होंने चीटिंग करके भी नहीं लिखा है, तो टीचर को लगा मैं बता रहा हूँ फिर भी नहीं लिखा है, क्यों नहीं लिखा है? मतलब उनको थोड़ा सा ऐसा हुआ कि टीचर बता रहा है और फिर नहीं लिखा है, तो टीचर उनको, टीचर मतलब जो शिक्षक है वो उसके ऊपर बेसिकली गुस्सा करेंगे ही करेंगे। लेकिन यहाँ फिर धीरे धीरे शिक्षकों को पता चला कि बच्चा सच्चा है, ये झूठ नहीं बोलता है, ये नकल नहीं करता है, ईमानदारी के साथ कार्य करता है। तो जो ईमानदारी यानी कि आपकी अच्छाई कहीं ना कहीं जरूर प्रभावित होगी। <clears throat> सत्य बोलने वालों के लिए मौन शक्तिशाली अस्त्र होता है। अब इसमें क्या बताया है कि आप सत्य बोलना चाहते हो और कभी-कभी ऐसी परिस्थितियां आती है कि सत्य बोलने से किसी का बुरा हो रहा है या हमारा भी बुरा हो रहा है या, या फिर कोई ऐसी दुर्घटना हो रही है या नहीं होना चाहिए वो होने वाला है, तो आपको उस समय क्या करना चाहिए? चुप हो जाइए, मौन हो जाइए। कि जो सत्य बोलने वाला जो व्यक्ति होता है, अगर उसे कहीं किसी स्थान पर सत्य नहीं बोलना है तो उसका एक ही कारण है, असत्य न बोलो, बस आप मौन हो जाइए, आप चुप हो जाइए। आप जो उस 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 परिस्थिति में या उस समय का जो होना होगा वो हो जाएगा, लेकिन आप, आपको इतनी तसल्ली तो होगी, आपके मन में इतना विश्वास तो होगा और इतना मतलब मन प्रसन्न होगा कि आपने असत्य नहीं बोला है, सत्य नहीं बोला है लेकिन असत्य भी नहीं बोला है, यानी कि आप मौन हो गए हो। ठीक है, आगे देखिए।
<clears throat> मौन ने इन्हें अनेक बार झूठ बोलने से बचाया है कि चुप जब रह जाते थे, मौन हो जाते थे, तो कई बार झूठ न बोलने से उनको बचाया है कि जो सत्य के मार्ग पर चल रहे हैं। देखिए बच्चों, जो सत्य का मार्ग होता है ना, बहुत कांटों भरा होता है, हर कोई इस पर नहीं चल पाता है, लेकिन उसे चलने के लिए आपको अपनी बुद्धि का प्रयोग करना होगा। तो यहाँ महात्मा गांधी क्या करते थे, जब भी सत्य बोलने से कुछ नुकसान हो रहा है और असत्य बोलना पड़ ही रहा है, तो वो क्या करते थे, चुप हो जाते थे। न तो सत्य बोला न असत्य बोला, तो उन्होंने असत्य के मार्ग पर जाना छोड़ दिया था। तो इस तरह की थी उनकी सत्यवादिता। आगे देखिए बच्चों, नंबर तीन का जो गुण आता है उनका, वो कौन सा है, अपमान सहने की क्षमता। अब महात्मा गांधी ऐसे व्यक्तित्व के धनी थे कि वो सहनशील थे। कैसे थे? सहनशील थे, अपमान को सहन कर लेते थे। क्या करते थे कि सन अठारह सौ तिरानवे में, देखिए क्या है, अठारह सौ तिरानवे ईस्वी में गांधी जी बंबई नगर से दक्षिण अफ्रीका के नेटाल नगर में गए। कहाँ गए? नेटाल नगर में। तो अठारह सौ तिरानवे में वे कहाँ गए? नेटाल नगर में गए। नेटाल नगर कहाँ था? साउथ अफ्रीका यानी दक्षिण, दक्षिण अफ्रीका में। और पहले कहाँ से गए वे? मुंबई में पढ़ते थे। बंबई में पढ़ते पढ़ते वे अठारह सौ तिरानवे में नेटाल नगर में चले गए। वहाँ उन्होंने भारतीयों की उपेक्षा और तिरस्कार को देखा। वहाँ उन्होंने देखा कि भारतीयों के साथ कैसा अमानवीय व्यवहार किया जाता है, उनको किस तरह से उनका अपमान किया जाता है, किस तरह से उनको मतलब उनके, अ, मन और मन, मतलब मन के विचारों को और उनकी सत्यवादिता पर और उनके अधिकारों को हनन पहुंचाया जा रहा है, उनके अधिकारों का हनन हो रहा है, अधिकारों की को छीना जा रहा है। तो ये सारी चीजें उन्होंने देखी कि भारतीयों की किस प्रकार से उपेक्षा, उपेक्षा का मतलब क्या होता है, ध्यान न देना। मैं कई बार बताती हूँ आपको इस शब्द का अर्थ, ध्यान न देना। उपेक्षा का अर्थ क्या होता है, ध्यान न देना। और तिरस्कार का मतलब होता है अपमान, मतलब उनका, उन्होंने देखा कि भारतीयों के साथ साउथ अफ्रीका में मतलब अमानवीय व्यवहार किया जा रहा है, उनका, उनको अपेक्षित, उपेक्षित मान लिया जाता है और उनका अपमान किया जाता है। उनको देखा, शिक्षित भारतीय भी यूरोपीय लोगों से मिलकर नहीं रहते थे। ठीक है, जो भा-, शिक्षित भारतीय थे वो भी, अशिक्षित की तो बहुत ही बुरी स्थिति थी, और जो पढ़े लिखे थे उनके साथ भी अमानवीय व्यवहार होता था, उनके साथ भी वे मिलजुल कर नहीं रहते थे, क्योंकि साउथ अफ्रीका के जो लोग थे वो भारतीयों को निम्न श्रेणी का समझते थे। वहाँ भारतीयों को कूली कहा जाता था। क्या कहा जाता था? कूली, बोझा ढोने वाले, यानी कि वो जो साउथ अफ्रीका के लोगों का सामान, अ, उठाकर ले जाते थे उन्हें क्या कहते थे? कूली, और उनको कूली कहा जाता था। गांधी जी कूलियों के वकील नाम से जाने जाते थे। अब क्योंकि गांधी जी इन व्यक्तियों के लिए लड़ते थे, उनका सामना करते थे, उनका विरोध करते थे, किनका? साउथ अफ्रीका के लोगों का, क्योंकि वो भारतीय जनता के साथ में भारत के जो निवासी थे, वहां पर रहने वाले जो भी भारत के निवासी थे वो वहां प्रवासी बनकर गए थे, उनके साथ अमानवीय व्यवहार करते थे, उस अमानवीयता का विरोध करते थे वे, इसलिए उनको महात्मा गांधी को क्या कहा जाता था? भारतीयों के यानी कि कूलियों के वकील कहा जाता था। आगे देखिए बच्चों, नंबर चार का जो पॉइंट आता है वो है स्वाभिमानी, कि महात्मा गांधी की इस पाठ में स्वाभिमानी, जो महात्मा गांधी स्वाभिमान थे, उस स्वाभिमानी की भी यहाँ पर विशेषता बताई गई है कि एक बार गांधी जी, अब देखिए ये जो प्रेरक प्रसंग है अलग-अलग है। जन्म का प्रेरक प्रसंग आपने देख लिया, संस्मरण के उनके जन्म और उनके माता-पिता के बारे में बता दिया है। उसके बाद में चला था हमारा यहाँ पर सत्यवादिता, कि सत्यवादिता के लिए उन किस प्रकार का कोई संस्मरण है, एक वाक्य है तो वाक्य बता दिया कि जो राजा हरिश्चंद्र थे उनका नाटक देखा उन्होंने, नाटक के साथ ही राजा हरिश्चंद्र से प्रेरणा लेकर और उन्होंने अपने जीवन में सत्यवादिता और सच्चरित्र को धारण कर लिया। उसके बाद जो शिक्षक के द्वारा उनको नकल करवाई जा रही थी वो नकल भी उन्होंने नहीं की। तो इस तरह से उन्होंने सत्यवादिता का पालन किया। दूसरा आता है, तीसरा आता है हमारा अपमान सहने की जो क्षमता थी। तो अपमान कैसे सहन किया उन्होंने कि साउथ अफ्रीका में, साउथ अफ्रीका में उन्होंने देखा कि भारतीयों के साथ किस प्रकार का अमानवीय व्यवहार किया जा रहा है। उस अमानवीय व्यवहार के बाद भी उन्होंने सहन शक्ति को बना के रखा। उनको कूलियों का वकील कहा जाता था, फिर भी वे सहन करते रहे। तो इस तरह से अपमान सहन करने की उन्हें आदत थी। फिर है स्वाभिमानी। अब स्वाभिमान कैसे था उनके अंदर, तो ये भी एक प्रेरक प्रसंग है, ये भी एक तरह का संस्मरण है, कोई वाकया है, कोई किस्सा है, उस किस्से को यहाँ पर प्रस्तुत किया गया है कि एक बार गांधी जी रेल से प्रिटोरिया, प्रिटोरिया नगर जाने के लिए प्रथम श्रेणी का टिकट लेकर प्रथम श्रेणी के डिब्बे में यात्रा कर रहे थे। ये प्रिटोरिया कहाँ था? साउथ अफ्रीका में, दक्षिण अफ्रीका में। तो दक्षिण अफ्रीका में ही एक शहर से दूसरे शहर में जाने के लिए उन्होंने फर्स्ट ग्रेड का यानी कि फर्स्ट क्लास का यानी कि प्रथम श्रेणी का टिकट लिया और उस डब्बे में बैठ गए, प्रथम श्रेणी के डिब्बे में बैठ गए। उसी समय उस डब्बे में कोई यूरोपीय यात्री आया। उसने श्याम वर्ण के, श्याम वर्ण यानी कि काले गोरे का वहां पर बहुत भेदभाव किया जाता था, काले लोगों को हीन दृष्टि से देखा जाता था। जो गोरे लोग थे, जो स्वयं को साउथ अफ्रीका के वे लोग जो गोरे लोग थे, वे काले लोगों के साथ में हीन भावना प्रस्तुत करते थे, उनके साथ अमानवीय व्यवहार करते थे। तो उसने श्याम वर्ण के गांधी जी को देखकर पहले तो स्वयं ही उसने बाहर जाने के लिए कहा कि भाई तुम बाहर चले जाओ, लेकिन गांधी जी ने मना कर दिया कि नहीं मैं नहीं जाऊंगा। जब गांधी जी ने ऐसा करने से मना कर दिया तो उसने रेल के अधिकारी से कहकर उन्हें, उन्हें, कहकर उन्हें डिब्बे से बाहर निकलवा दिया, मतलब ट्रेन से ही बाहर निकाल दिया। अब क्या हुआ देखिए कि गांधी जी ने ठंड में ठिठुरते हुए पूरी रात प्रतीक्षालय, प्रतीक्षालय जो वेटिंग रूम होते हैं उन्हें कहते हैं, प्रतीक्षालय में व्यतीत की। उन्हें दक्षिण अफ्रीका में इसी प्रकार के अनेक कटु अनुभव हुए। तो ऐसे स्वाभिमानी थे कि भले ही कुछ भी हो जाए लेकिन वे नहीं निकले थे। लेकिन अधिकारियों ने क्या करा कि उन्हें कहा कि बाहर निकल जाओ। तो फर्स्ट फर्स्ट श्रेणी का यानी कि प्रथम श्रेणी का टिकट लेने के बाद वे थर्ड श्रेणी के यानी कि तृतीय श्रेणी के टिकट, टिकट तृतीय श्रेणी के डिब्बे में क्यों बैठेंगे, ये एक स्वाभिमान था। तो लेकिन उन्होंने ठंड में ठिठुरना मंजूर किया, लेकिन थर्ड ग्रेड यानी कि थर्ड क्लास के डिब्बे में वे जाकर नहीं बैठे थे। आगे देखिए बच्चों, उन्होंने वहां के भारतीयों को एक सूत्र में बांधने के लिए एकजुट किया। उन्होंने विद्वेष के स्थान पर प्रेम व्यवहार इन विद्वेष के विद्वेष के स्थान पर प्रेम व्यवहार, हिंसा के स्थान पर आत्म बलिदान, शारीरिक बल के स्थान पर <clears throat> आत्मबल के व्यवहार का उपदेश दिया। उन्होंने क्या कहा कि आपके अंदर अगर विरोध का भाव आ रहा है तो आप प्रेम का व्यवहार कीजिए। अगर आपके अंदर हिंसा का भाव आ रहा है, आप चाह रहे हो कि मैं सामने वाले को मारूं, तो आप आत्म बलिदान कर दीजिए, आप अपने आप को स्वयं ही उन्हें सौंप लीजिए, ठीक है। शारीरिक बल के स्थान पर अगर आपको शारीरिक बल दिखाने का भाव आ रहा है अपने मन के अंदर, तो आत्मबल दिखाइए, अपनी आत्मा का बल दिखाइए। तो आत्मबल के व्यवहार का उपदेश दिया। गांधी जी के जीवन के प्राय सभी सूत्रों की परीक्षा दक्षिण अफ्रीका में कर ली गई थी, यानी कि दक्षिण अफ्रीका में उन्होंने जो अनुभव प्राप्त किए थे उन उन अनुभवों के आधार पर उन्होंने भारत की जनता को आजादी दिलाने का कार्य किया था। आगे देखिए बच्चों, उग्रवाद का विरोध, नंबर पांच का जो पॉइंट आता है। उग्रवाद क्या होता है कि यहाँ पर देखिए क्या था कि नीतियां चल रही थी, मतलब कि हमारे देश में दो तरह के दलों का विकास हो गया था। दो तरह के दल क्या किस प्रकार से थे कि एक तो था उग्रवादी, उग्रवादी दल, और एक था उदारवादी दल। क्या था? उदारवादी दल। उग्रवादी दलों को गरम दल का नेता भी कहा जाता था, गरम दल भी कहा जाता था, और उदारवादी को नरम दल, क्या कहा जाता? नरम दल। अब जो गरम दल थे ना, वे कैसे थे? क्रांतिकारी थे, विद्रोह करते थे, यानी कि ईंट का जवाब पत्थर से देना पसंद करते थे, यानी कि उन्होंने एक व्यक्ति की को मारा है, अंग्रेजी सरकार ने किसी व्यक्ति को मारा है, तो वे भी उसको, उनके एक व्यक्ति को मारकर उसका बदला लेते थे, तो वो तो होते थे उग्रवादी। लेकिन उदारवादी, जिन्हें नरम दल कहा जाता था, वे इस प्रकार के व्यक्ति थे कि अंग्रेजी सरकार कितना भी अत्याचार करे, लेकिन आपको अहिंसात्मक मार्ग अपनाना है, आपको उसके विरोध में अत्याचार नहीं करना है, आपके इसको विरोध में हिंसा नहीं करनी है। ये नीति थी उग्र उदारवादियों की, और उग्रवादी उसके विरोध में थे। तो यहाँ पर गांधी जी उदारवादी के पक्षधर थे और उग्रवादी के विपक्ष में थे, यानी कि उसका विरोध करते थे। तो उग्रवाद का विरोध किया। गांधी जी के समय में पंजाब में उग्रवादियों की जटिल समस्या थी। लोगों के साथ अपमानजनक व्यवहार होता था और उन्हें कोड़ों से पीटा जाता था। गांधी जी ने उनका डटकर विरोध किया। नंबर छह का जो पॉइंट आता है वो आता है विदेशी वस्त्रों की होली। अब देखिए, विदेशी वस्त्रों की जो होली थी वो असहयोग आंदोलन से चली थी कि असहयोग यानी कि अंग्रेजों के साथ सहयोग नहीं करना है, इसलिए आपको और क्या-क्या करना है, तो उसमें विदेशी वस्तुओं की होली भी उसमें शामिल थी। तो क्या करा था देखिए कि विदेशी वस्त्र किस प्रकार भारतीय वस्त्र उद्योग का विनाश कर रहे थे, क्योंकि भारतीय वस्त्र उद्योग, विदेशी वस्त्र उद्योग, विदेशी वस्त्र कैसे थे, तड़क भड़क जैसे थे, थोड़े से सस्ते मिलते थे और पतले होते थे, ठीक है, और उनको, उनका जो प्रयोग था वो भी बहुत आसानी से हो जाता था। इस कारण से जो भारतीय जनता थी वो विदेशी वस्त्रों की तरफ ज़्यादा आकर्षित हो रही थी। और अंग्रेजों ने ऐसा काम करा था कि पहले से ही जो भारतीय उद्योग धंधे थे उनको पूरा ही नाश कर दिया था, उनको पूरा समाप्त कर दिया था। यहाँ का जो कच्चा माल था वो विदेश में जाता था, यानी इंग्लैंड में जाता था, और वहां से मैन्युफैक्चरिंग कंपनी के द्वारा या फैक्ट्री के द्वारा, क्यों अब ये क्यों हुआ था कि वहाँ अंग्रेज वहाँ क्यों ले जाते थे, या अंग्रेज को यहाँ दूसरे देशों को बंदी बनाना या उनको गुलाम बनाने का एक उद्देश्य क्या था? उसका उद्देश्य ये था कि देखिए बच्चों, इस मतलब ये जो देश, ये जो सृष्टि है, ये जो संसार है, सबसे पहले इस संसार में यानी कि पूरे विश्व में सबसे पहले जो औद्योगिक क्रांति हुई थी वो कहाँ हुई थी? यूरोप में हुई थी। यूरोप में भी सबसे पहले कहाँ हुई थी? इंग्लैंड में हुई थी। अब इंग्लैंड के पास मशीनें थी, सब कुछ था, उसके पास कारखाने थे, बहुत बड़े बड़े कारखाने थे, वो बना रहा था, यानी कि वो सामान को बना रहा था, उत्पादन कर रहा था, लेकिन उस उत्पादन के लिए उसे मार्केट नहीं मिल रहा था, और मार्केट नहीं मिल रहा था इसलिए उन्होंने क्या करा कि अन्य देशों को अपना गुलाम बनाना शुरू करा। वहां से कच्चा माल वो अपने देश में ले जाते थे, वहाँ कारखानों में मशीनों के द्वारा वो माल जो भी जो भी प्रोडक्ट बनाता था, जो भी उत्पाद बनाता, उस उत्पाद को फिर अन्य देशों में जहां उनका शासन चल रहा था उन देशों में वो महंगी कीमत पर यानी कि ऊंचे दामों पर वे बेचते थे। तो इस तरह से उन्होंने क्या करा कि जिस जिस स्थान पर उन्होंने अपना शासन चलाया वहां पर उन लोगों से धन इकट्ठा शुरू करना शुरू कर दिया। धन इसी तरह से इकट्ठा करते थे, टैक्स के रूप में करते थे। तो भारत एक तरह का उनका मार्केट था। क्या था? मार्केट। यानी कि भारत एक ऐसी जगह थी जहां से उनको उनके प्रोडक्शन का बहुत ज़्यादा पैसा मिल सकता था। तो वही उन्होंने यहाँ किया कि विदेशी वस्तु जितने भी थे सारे के सारे इंग्लैंड की बनी हुई चीज़ें हमारे भारत देश में यूज़ होती थी। तो यहाँ सबसे पहले गांधी जी ने ये नोटिस किया कि उनकी जो कमर है वो किस तरह से तोड़नी चाहिए अंग्रेजों की, वो इस तरह से कि उनकी विदेशी वस्तुएं यानी कि इंग्लैंड सरकार से आई हुई जितनी भी चीज़ें हैं उन चीज़ों का उपयोग करना बंद कर दीजिए, आप अपने भारतीय उत्पाद को ही प्राथमिकता दीजिए, तो ये काम हो सकता है। तो यहाँ पर उन्होंने यही चाल चली कि विदेशी वस्त्र किस प्रकार भारतीय वस्त्र उद्योग का विनाश कर रहे हैं, इसे दिखाने के लिए गांधी जी ने बंबई में स्वदेशी आंदोलन रूपी अग्नि को प्रज्वलित किया। ठीक है, इसके अंतर्गत गांधी जी ने एक बार बंबई में विदेशी वस्त्रों की होली जलाई, हजारों लोग उसे देखने आए। उन्होंने लोगों को अच्छी तरह समझाया कि विदेशी वस्त्र पहनना पाप है और विदेशी वस्त्रों को जलाकर हमने अपना पाप जला दिया है, क्योंकि विदेशी वस्तुओं का वस्त्र ही एक बहुत ही मोस्ट इम्पॉर्टेंट प्रोडक्ट था जो हर जनता को ज़रूरी था। और वो वस्त्र कहाँ से आते थे? कहाँ से आते थे? भारत के बाहर से आते थे, अंग्रेजी सरकार के थे, इंग्लैंड से आते थे। इसलिए सबसे पहले इसको बंद करना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि जब तक हम आर्थिक रूप से सक्षम नहीं हो सक, हो सकते हैं, समर्थ नहीं हो सकते हैं, तब तक हम आज़ाद नहीं हो सकते थे। आगे देखिए बच्चों, गांधी जी के प्रेरणादायक नेतृत्व में कांग्रेस संस्था ने स्वतंत्रता का समर्थन किया तथा भारत के इतिहास की धारा को मोड़ ही दिया। सन 1914 ईस्वी में गांधी जी जब दक्षिण अफ्रीका से विदा हुए तो हजारों भारतीय युवकों ने विदाई में उनका अपूर्व अभिनंदन किया। ऐसी विदाई इस देश में पहले कभी नहीं हुई थी। जितने भी भारतीय लोग थे जो साउथ अफ्रीका में रहते थे, क्योंकि जो महात्मा गांधी थे उन्होंने भारतीयों के अधिकारों के लिए वहां पर बहुत लड़ाई कराई, हड़तालें करी थी, अनशन करा था, सत्याग्रह करा था। जो सत्याग्रह शब्द था वो वहीं से आया था। सर्वप्रथम जो सत्याग्रह वो साउथ अफ्रीका में ही हुआ था। आगे चलिए बच्चों, भारत आकर अनेक महीनों तक गांधी जी ने भारत का भ्रमण किया। सबसे पहले क्या करा, भारत में आ गए, वहां से चौदह, उन्नीस सौ चौदह ईस्वी में वो आ गए। आने के बाद में सबसे पहले उन्होंने कुछ अपने अनुयायियों को लिया साथ में और उनके साथ में मिलके वो भारत भ्रमण पर गए। भारत भ्रमण करने का उद्देश्य एकमात्र ये था कि वे देखना चाहते थे कि भारत की जो स्थिति है वो कैसी है, क्योंकि वह तो बहुत ही समय, मतलब अठारह सौ तिरानवे ईस्वी में वो चले गए थे। अठारह सौ तिरानवे से और अभी तक के बीच में क्या हुआ है ऐसा, वो सारी चीज़ों को देखना चाहते थे, इसलिए उन्होंने भारत भ्रमण करना ज़्यादा उचित समझा। इस भ्रमण में पुरोहित, व्यापारी, भिक्षुक आदि सभी प्रकार के लोग सम्मिलित हुए। गांधी जी गरीबों की कठिनाइयों और कष्टों का अनुभव करने के लिए सदैव तृतीय श्रेणी में यात्रा किया करते थे। साउथ अफ्रीका में कहाँ यात्रा करते थे वे? प्रथम श्रेणी के डिब्बे में। लेकिन हिंदुस्तान में आकर, भारत में आकर वे हमेशा थर्ड क्लास कंपार्टमेंट में यात्रा करते थे, क्योंकि वहीं पर सभी लोग निवास, सभी लोग भ्रमण करते थे या सभी लोग यात्रा करते थे। तो उन सभी लोगों के बीच की जो स्थिति थी, उनकी जो कठिनाई थी, थी उनकी जो समस्याएं थी, उनको जानने के लिए उस क्लास में यात्रा करना बहुत जरूरी था। इसलिए उनकी आवश्यकताओं को, उनकी समस्याओं को, उनकी परेशानियों को जानने के लिए वे थर्ड क्लास में यात्रा, उनके साथ यात्रा करते थे। अब आता है यहाँ पर देखिए स्वर्गारोहण के महात्मा गांधी जी का, यहाँ पर नंबर सेवन का पॉइंट आएगा स्वर्गारोहण कि महात्मा गांधी जी का स्वर्गवास कब हुआ। तो मातृभूमि की स्वतंत्रता का प्रेमी या महात्मा 30 जनवरी सन 1948 ईस्वी की सायकालीन बेला में हे राम का उच्चारण करता हुआ स्वर्ग सिधार गया। कौन? महात्मा गांधी का जो की जो मृत्यु है वो कब हुई थी? 30 जनवरी सन 1948 में। ठीक है, तो अब देखिए बच्चों, यहाँ तक हमारा जो सारांश था वो पूरा हो चुका है। सात पॉइंट है हमारे सारांश के। इस सारांश के आधार पर जितना आपका संस्कृत में चैप्टर है वो सारा मतलब एक एक स्टेप से कौन कौन सी कहानी ली गई है, कहानी के आधार पर यहाँ इसे पूरा कर लिया गया। अब चलते बच्चों हम यहाँ पर, क्योंकि हमारे नाटक के जो पात्र थे वो एक ही पात्र है और वो है महात्मा गांधी, तो महात्मा गांधी के जीवन चरित्र को यहाँ पर प्रस्तुत करना है। नाटक का जो आपका क्वेश्चन है वो यही आएगा, किसी भी चैप्टर के किसी भी पात्र का चरित्र चित्रण पूछ लिया जाएगा और वो हिंदी में होगा, आपको संस्कृत भाषा में नहीं देना, आपको हिंदी में अपने शब्दों में देना है। लेकिन चरित्र चित्रण में कौन कौन से बिंदु होते हैं ये आपको ध्यान में रखना है। तो देखिए बच्चा, हम यहाँ पर करते हैं इसका, इनका चरित्र चित्रण, किनका? महात्मा गांधी का। तो महात्मा गांधी का चरित्र चित्रण करने के लिए सबसे पहले हमें परिचय लिखना है। तो परिचय आपका क्या होना चाहिए कि आपको यहाँ पर महात्मा गांधी के जन्म, उनके उनका नाम, उनके पिता का नाम, उनके माता का नाम, ये सब आपको इसमें लिखना है। उसके बाद आपको कुछ बिंदु लिखने हैं, उन बिंदुओं के आधार पर आपको इनका चरित्र चित्रण करना है। तो देखिए क्या है, परिचय लिखना पड़ेगा सबसे पहले, और ये बहुत ही जरूरी है, ये परिचय लिखना बहुत जरूरी है कि आप किनका चरित्र चित्रण कर रहे हो। तो महात्मा गांधी का पूरा नाम मोहनदास करमचंद गांधी था। इनका जन्म गुजरात के पोरबंदर नामक गांव में स्थान पर 2 अक्टूबर सन अठारह सौ उनसत्तर ईस्वी को हुआ था। इनके पिता का नाम करमचंद तथा माता का नाम पुतलीबाई था। इनकी माता एक धर्मपरायण स्त्री थी जिनका पर्याप्त प्रभाव गांधी जी के चरित्र पर पड़ा। गांधी जी के चरित्र की मुख्य विशेषता इस प्रकार है। अब विशेषताएं कौन कौन सी है देखिए कि चरित्र चित्रण के बिंदु यहाँ लिखने हैं कि सत्यवादी, महात्मा गांधी कैसे थे? सत्यवादी थे, नैतिकतावादी थे, उपेक्षितों के नेता थे, यानी कि जिनको, जिनके प्रति उपेक्षित का, उपेक्षा का भाव रखा जाता था उनके नेता थे वे। ये कहाँ से आपको साबित होता है? ये होता है कूली नामक जो आ, आ, उनको कूली की संज्ञा दी गई थी क्योंकि वो भारतीयों के लिए लड़ते थे, यानी कि भारतीयों को कूली का समझा जाता था साउथ अफ्रीका में, और उन कूलियों के लिए वे लड़ते थे, इसलिए कूली के वकील कहे जाते थे। प्रेम और एकता का भाव उनके मन में था। उग्रवाद के कट्टर विरोधी थे क्योंकि वह उदारवादी नीति के को अपनाते थे। स्वदेशी के पक्षधर थे। स्वदेशी आंदोलन चलाया जिससे उन्होंने विदेशी वस्तुओं का या विदेशी कपड़ों का बहिष्कार किया और विदेशी कपड़ों की होली तक जला दी थी। उसके बाद देखिए भेदभाव के विरोधी थे क्योंकि वह जाति पाति को नहीं मानते थे, ऊंच नीच ये सब उनके मन में नहीं था। और राम के परम भक्त थे। किसके थे? राम के। हे राम जो शब्द है उन्होंने अपने पूरे जीवन में लिया था और आखिरी जो शब्द थे उनके जीवन के, जब वे जीवित थे तब भी हे राम शब्द कहकर ही उन्होंने अपने स्वयं को स्वर्ग सिधार किया था। तो इन बिंदुओं के आधार पर हमको चरित्र चित्रण करना है। पहला आता है सत्यवादी, कि गांधी जी ने बचपन में हरिश्चंद्र नामक नाटक देखा, ठीक है, आपको लिखना है ऐसा। इस नाटक का इनके कोमल मन पर बड़ा प्रभाव पड़ा, जिसके फलस्वरूप इन्होंने आजीवन सत्य बोलने का दृढ़ संकल्प कर लिया कि मैं भी राजा हरिश्चंद्र की भांति ही अपने जीवन में सदैव सत्य का पालन करूंगा, और आजीवन पालन भी किया। विषम परिस्थितियों में भी इन्होंने सत्य का अवलंबन नहीं छोड़ा, यानी कि सत्य का जो आंचल था, आंचल बोल सकते हैं, वो उन्होंने नहीं छोड़ा। अब विषम परिस्थिति कौन सी थी? कैटल शब्द को लेकर थी, और कैटल शब्द को लेकर जो वाक्य था कि टीचर उन्हें नकल करवा रहे थे लेकिन फिर भी वो नकल नहीं कर रहे थे। तो इस तरह से पता चलता है कि गांधी जी कैसे थे? सत्यवादी थे। आगे चलते बच्चों, नैतिकतावादी, कि उनका नैतिकतावादी भी एक गुण है कि गांधी जी पर्याप्त नैतिकतावादी थे। अनैतिक कार्यों में इनकी रुचि कदापि नहीं थी, कभी भी नहीं थी। अनैतिक कार्य वे कभी करते भी नहीं थे। उनके गुण का पता इसी बात से चलता है कि जब विद्यालय में आए इंस्पेक्टर ने, इंस्पेक्टर की जगह आप निरीक्षण भी लिख सकते हैं, ठीक है, निरीक्षण, निरीक्षक, निरीक्षक ने कक्षा के बच्चों से कैटल शब्द लिखने के लिए कहा, तब उन्होंने कैटल शब्दों को अपनी कॉपी पर गलत ही लिखा था। अध्यापक के कहने पर भी इन्होंने इस शब्द को नकल करके सही नहीं किया कि भाई अध्यापक ने बोल दिया, टीचर ने बोल दिया कि भाई आप सही कर दो, कोई बात नहीं, ऐसा नहीं था, कैटल ऐसा लिखते हैं, लेकिन उन्होंने नकल करना सही नहीं समझा क्योंकि वो नैतिकता का आचरण कर रहे थे। आगे देखिए बच्चों, नंबर तीन का जो पॉइंट आता है, उपेक्षितों के नेता। महात्मा गांधी सदैव ही उपेक्षितों के हितों के पक्षधर रहे। अपने इसी आचरण के कारण इन्हें अनेक बार गोरे लोगों द्वारा अपमानित होना पड़ता था। दक्षिण अफ्रीका में ये कूलियों के वकील कहलाते थे। अब क्यों कहलाते थे ये हमने देख लिया है, क्योंकि दक्षिण अफ्रीका में भारतीयों को कूली कहा जाता था और उन भारतीयों के लिए जब वे विरोध करते थे, प्रकट कर, विरोध प्रकट करते थे या उनके अधिकारों के लिए साउथ अफ्रीका के जो अधिकारी थे उनसे लड़ने चले जाते थे, इसलिए उन्हें कूलियों का वकील भी कहा जाता था। और ये क्यों कहा जाता था? क्योंकि वे उपेक्षितों के नेता थे, जिनकी तरफ बिल्कुल भी ध्यान नहीं जाता था, उनका नेतृत्व करते थे, इसलिए उन्हें उपेक्षितों के नेता कहे जाते थे। आगे देखिए बच्चों, प्रेम और एकता। महात्मा गांधी के मन में प्रेम और एकता का भाव था। प्रेम और एकता के अग्रदूत, प्रेम और अहिंसा, ये अग्रदूत यहां तक पॉइंट आएगा इसका, ठीक है, कि प्रेम और अहिंसा गांधी जी के अनुपम अस्त्र थे। वह प्यार से और अहिंसात्मक का तरीके से कार्य कराना जाना ज्यादा पसंद करते थे, क्योंकि वे उदार नीति के पक्षधर थे, नरम दल के पक्षधर थे। वे उग्रवाद का पूरा विरोध करते थे, यानी कि उग्र होना उन्हें पसंद नहीं था, हिंसात्मक कार्य उन्हें पसंद नहीं थे, अहिंसा का मार्ग वे अपनाते थे, सत्य का पालन करते थे, धर्म का पालन करते थे, इसलिए वे कैसे थे, कैसे थे वे प्रेम और एकता के पक्षधर थे और उदारवादी थे। इन्होंने अनेक इन्होंने इनके द्वारा विखंडित भारतीयों को एकता के सूत्र में पिरो दिया। भारतीय जनता जो इधर उधर तितरी बितरी बिखरी हुई सी थी, 1914 से पहले जब महात्मा गांधी जब साउथ अफ्रीका से वापस इंडिया लौटे, भारत लौटे थे, तब उन्होंने देखा, भारत भ्रमण किया और भारत भ्रमण करके उन्होंने देखा कि चारों तरफ जो भारतीय जनता है वो बिखरी हुई सी प्रतीत हो रही है। तो सर्वप्रथम उनका लक्ष्य क्या था, उनका उद्देश्य क्या था कि सबसे पहले भारतवासियों को एकता का भाव पढ़ाया जाए, एकता का पाठ पढ़ाया जाए, एकता के सूत्र में बांध कर रखा जाए, तभी हम आजादी के लिए लड़ाई लड़ सकते हैं, क्योंकि एक व्यक्ति कुछ नहीं कर सकता। उन्हें पता था कि संगठन में ही शक्ति होती है। तो इस कारण उन्होंने सबसे पहले क्या नारा दिया कि प्रेम और एकता का पाठ पढ़ो। यही कारण था कि इनके पीछे भारत के ही करोड़ों नागरिक नहीं अपितु विश्व के अन्य देशों के भी करोड़ों नागरिक खड़े रहते थे, अर्थात इनका समर्थन करते थे। आगे देखिए बच्चों, अगला आता है हमारा नंबर पांच का पॉइंट, उग्रवाद के कट्टर विरोधी। और ये हमने सारांश में भी देखा था कि उग्रवाद के वे कट्टर विरोधी थे, उनके, उनको उग्रता बिल्कुल पसंद नहीं थी।
कि उग्रवाद सदैव ही लोगों के मन में घृणा उत्पन्न करता है, इससे लोगों के घर घर नष्ट हो जाते हैं। गांधी जी ने जब स्वतंत्रता प्राप्ति के लिए कभी उग्रवाद का समर्थन नहीं किया, फिर सामान्य जीवन में तो वे इसको कैसे स्वीकार कर सकते थे, यानी कि स्वतंत्रता आजादी प्राप्त करने के लिए, क्योंकि अंग्रेजों के द्वारा जो अमानवीय व्यवहार किया जाता था उसके फलस्वरूप भी उन्होंने कभी भी हिंसात्मक कार्य नहीं किया, हिंसात्मक जवाब नहीं दिया, उग्रता नहीं दिखाई, सहन किया, सहिष्णु बने, तो फिर वे अपने जीवन में कैसे इस चीज को ला सकते थे। तो गांधी जी कैसे थे, उग्रवाद के कट्टर विरोधी थे। उनके समय भी पंजाब में जब वे भारत आए थे तो उन्होंने क्या देखा कि पंजाब में उग्रवादियों की समस्या थी, लोगों के साथ बड़ी क्रूरता के साथ व्यवहार किया जाता था तथा उन्हें कोड़ों से बुरी तरह पीटा जाता था। गांधी जी ने इसका डटकर विरोध किया, लेकिन उग्रवाद नहीं किया, क्योंकि वे उग्रवादी होकर फिर ये हरकतें करते थे। आगे देखिए बच्चों, नंबर छह का जो पॉइंट आता है वो है स्वदेशी के पक्षधर। स्वदेशी यानी कि अपनी खुद की वस्तुएं, अपने देश की वस्तुएं, अपने देश की वस्तुएं, देश में निर्माण होने वाली वस्तुएं। वैसे देखा जाए तो अंग्रेजी सरकार ने हमारे औद्योगिक विकास पर बहुत बड़ा आघात किया था। हमारे जितने भी लघु और कुटीर उद्योग थे उन सभी का नाश कर दिया था और उन्होंने अपने विदेशी जो प्रोडक्ट थे उनकी छाप छोड़ दी थी। यहाँ से क्या करते थे वे, अफीम, गांजा, नील इनकी खेती करवाते और इंग्लैंड में लेकर जाते और वहाँ से जो भी मटेरियल बनता उसको यहाँ लेकर आते थे और भारत की जनता को ऊंचे दामों पे बेचते थे। तो उससे क्या हुआ, भारत का जो घर घर में खजाना था वो खजाना धीरे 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 खत्म होने लगा। तो इससे इस तरह से भी भारत को खोखला कर दिया था कि इन्होंने अंग्रेजी सरकार ने। तो स्वदेशी वस्तुओं को अपनाकर गांधी जी ने क्या कहा कि स्वदेशी वस्तुओं को अपनाकर ही हम अपने देश का विकास कर सकते हैं। ये सबसे पहली बात और मोस्ट इंपॉर्टेंट बात थी, क्योंकि अपनी इसी विचारधारा के कारण गांधी जी ने मुंबई में विदेशी वस्त्रों की होली जलाई थी। अब ये होली क्यों जलाई? क्योंकि जनता को ये बताने के लिए कि देखिए हम विदेशी वस्तुओं का प्रयोग नहीं करेंगे, चाहे उन्हें जला डालेंगे, लेकिन हम स्वदेशी वस्तुओं का ही प्रयोग करेंगे, जिससे हजारों लोगों ने बढ़ चढ़कर भाग लिया। उन्हें पता था कि इस तरह से कोई प्रैक्टिकल करना बहुत जरूरी है, केवल बताना जरूरी नहीं है, उन्हें केवल समझाना जरूरी नहीं है। समझाने से और बताने से कोई जनता जागृत नहीं हो पाती है। सबसे पहले हमें क्या करना होगा कि हमें भी उनके जैसा बनना होगा। तो हमें क्या करना है कि हम विदेशी जितनी भी वस्तुएं हैं, कपड़े हैं, सबसे पहले तो कपड़े थे, उनकी होली जलाई। होली जलाने से पूरे देश में एक तरह की क्रांति आ गई। सभी जो, सभी लोग जो थे घर घर से कपड़े लेकर जाते थे या स्वयं भी उन विदेशी वस्तुओं की होली जला रहे थे अंग्रेजों के सामने। अंग्रेजों को ये लगा कि अब भारत में एक क्रांति का बीज बो चुका है। उन्होंने भारतीयों को बताया कि विदेशी वस्त्र पहनना पाप है और विदेशी वस्त्रों को जलाकर हमने अपने पाप को जला दिया है। तो भारतीय क्योंकि धार्मिक प्रवृत्ति के थे, भारत तो भारत में धर्म का निवास था और धर्म के अंदर पाप और पुण्य का बहुत बड़ा योगदान था। पाप और पुण्य की जो विचारधारा थी वो बहुत बड़ी थी। इस विचारधारा के साथ ही गांधी जी ने उन ऐसे पॉइंट को पकड़ा कि जहां से जनता को जल्दी से शीघ्र अति शीघ्र जागृत किया जा सकता है। आगे देखिए बच्चों, नंबर सात का पॉइंट कि भेदभाव के विरोधी। गांधी जी कैसे थे? भेदभाव का विरोध करते थे, जाति पाति के बंधन को वो तोड़ते थे, इसलिए वे हरिजन भी कहलाए थे। क्या कहलाए थे? हरिजन कहलाए थे, यानी कि ईश्वर के भक्त, ईश्वर के मनुष्य। गांधी जी गांधी जी व्यक्ति व्यक्ति में कोई भेदभाव नहीं मानते थे, भले ही वह किसी भी जाति, रंग अथवा लिंग का क्यों न हो। उन्होंने अनेक कष्ट उठाकर इस भेदभाव का कड़ा विरोध किया। दक्षिण अफ्रीका में इन्होंने रंग भेद के विरुद्ध आंदोलन चलाया और वहां से विजयी होकर लौटे थे। रंग भेद क्या था? गोरे काले के बीच में जो भेदभाव था, उस भेदभाव को दक्षिण दक्षिण अफ्रीका में उन्होंने वहां उसका मतलब उसका घोर विरोध किया। उस विरोध के फलस्वरूप उन्हें सफलता मिली और फिर वे भारत लौटे थे सन 1914 में। तो जितने भी भारतीय थे, जितने भी भारतवासी जहाँ वहाँ रहते थे, उन सभी ने उनका बहुत ही अच्छा अभिनंदन किया, उनका स्वागत किया और उनको इस तरह से विदाई दी जैसी पहले कभी आज तक नहीं दी गई थी। आगे देखिए बच्चों, लास्ट पॉइंट है हमारा, राम के परम भक्त। गांधी जी कैसे थे? राम के परम भक्त, श्री रामचंद्र जी के परम भक्त थे। कि गांधी जी राम के परम भक्त थे। सन 1948 ईस्वी में 30 जनवरी को इन्होंने हे राम कहकर अपने प्राण त्यागे थे। निष्कर्ष रूप से क्या आता है, यहाँ तक हमारा हो गया कि निष्कर्ष रूप से कहा जा सकता है कि गांधी जी सत्यवादी, नैतिकतावादी, रंगभेद के विरोधी इत्यादि अनेक चारित्रिक गुणों से युक्त भारत माता के सच्चे सपूत तथा मानवता के पुजारी थे। उनके स्थान की पूर्ति सर्वथा असंभव है कि उनका स्थान कोई भी नहीं ले सकता है कि गांधी जी ने जो कार्य किए हैं वो कार्य और कोई व्यक्ति नहीं कर सकता है, इसलिए उन्हें महात्मा गांधी कहा जाता था। तो देखिए बच्चों, हमारा क्या हो गया है, सारांश हो चुका है और हमारा यहाँ पर चरित्र चित्रण भी हो चुका है। तो चरित्र चित्रण आपको इन आठ पॉइंट के आधार पर करना है, अपने शब्दों में लिखना है। पॉइंट जरूर आप याद कर सकते हैं, उसके बाद अपने शब्दों में लिखिए। तो ये हो गया चरित्र चित्रण। अब चलते बच्चों हम यहाँ पर हमारे अभ्यास प्रश्न की तरफ। अभ्यास प्रश्न में देखिए सबसे पहले है लघु उत्तरीय प्रश्न, यानी कि आपके वन लाइन आंसर है, वन लाइन टू लाइन जो भी आंसर बनते हैं वो आपको आप आंसर लिखने हैं। पहला प्रश्न आता है हमारा, महात्मन किम नाम आसित, कि महात्मा का नाम क्या था? क्या था? महात्मन नाम मोहनदास आसित, कि महात्मा का नाम क्या था? मोहनदास था। प्रश्न नंबर दो है, स कुत्र जन्म लेवे, उन्होंने कहाँ जन्म लिया था? या फिर क्वेश्चन ऐसे भी बन सकता है कि महात्मा कुत्र जन्म लेवे, लेवे आएगा कि महात्मा ने जन्म कब लिया था, स की जगह आप महात्मा भी लिख सकते हैं। तो और गांधी महाशय, गांधी महाशय जन्म कुत्र अभुव, इस तरह से भी आ सकता है कि गांधी महोदय का जो जन्म है वो कहाँ हुआ था, अभुव बबुव यानी कि कहाँ हुआ था, अभवत है। उत्तर है हमारा कि पोरबंदर नामनी नगरे गांधी महाशय जन्म अभुव। आप ऐसे भी लिख सकते हो कि सह पोरबंदर नामनानी स्थाने जन्म लेवे, या ऐसे लिख सकते हो महात्मा पोरबंदर नामनानी स्थाने जन्म लेवे, ठीक है, आप कैसे भी लिख सकते हो, बस आंसर क्या आएगा, पोरबंदर नामनी नगरे, ठीक है। आगे चलते बच्चों क्वेश्चन नंबर तीन, तस्य, तस्य यानी उनका, यानी कि महात्मा गांधी का, महात्मा गांधी की मातु नाम किम आसित, महात्मा गांधी की माँ का नाम क्या था, या फिर महात्मा गांधी न मातुर नाम किम आसित, या फिर मोहनदास मातुर नाम किम आसित, कैसे भी पूछ सकते हैं, महात्मा गांधी, गांधी, गांधी महोदयस्य, या फिर महात्मा गांधी, या फिर मोहनदासस्य, क्योंकि उनको, उनका जो नाम था वो क्या था, मोहनदास ही था। गांधी महात्मा उनको बाद में उपाधि दी गई थी। उत्तर देखिए क्या है हमारा कि तस्य यानी महात्मा गांधी ना, सेम लिखना है, मातुर नाम, मातु नाम पुतली बाई आसित, क्या था, पुतली बाई था उनकी माता का नाम। आगे चलते बच्चों क्वेश्चन नंबर फोर, पुतली बाई स्वभावेन कीदृशी आसीत, पुतली बाई स्वभाव से कैसी थी, पुतली बाई स्वभावेन मधुरा धर्मरता परम पवित्र च आसीत। पुतली बाई कैसी थी, मधुर स्वभाव की थी, धर्मरत, धर्म का पालन करने वाली थी और पवम परम पवित्र और पवित्र उनका चरित्र था, ठीक है। आगे देखिए क्वेश्चन नंबर फाइव, केन नाटकेन तस्य, किस नाटक में उनके यानी कि महात्मा गांधी के हृदय परिवर्तितम जाता, यानी कि किस नाटक से महात्मा गांधी का जो हृदय है वो परिवर्तित हो गया था। याद करिए कौन सा नाटक था, हरिश्चंद्र नामक नाटक। हरिश्चंद्र नामक नाटक में राजा हरिश्चंद्र की सत्यप्रियता को देखकर उन्होंने प्रेरणा ली कि मैं भी अपने जीवन में सत्य को धारण करूंगा, ठीक है। तो यहाँ पर जो हमारा आंसर है क्वेश्चन देखिए कई तरह से है कि केन नाटकेन महात्मना गांधी न हृदय परिवर्तितम अभवत, किस नाटक से महात्मा गांधी का हृदय परिवर्तन हो गया था। तो हरिश्चंद्र नामना नाटकेन, केन की जगह यहाँ पर क्या आएगा, हरिश्चंद्र नामना नाटकेन तस्य यानी महात्मा गांधी न हृदय परिवर्तितम जातम, उनका हृदय परिवर्तित हो गया था। क्वेश्चन नंबर सिक्स आता है कि विद्यालय निरीक्षक, यहाँ विद्यालय निरीक्षक का आसित कौन था, विद्यालय निरीक्षक कौन था या विद्यालय निरीक्षक का जो नाम है वो क्या था, किम नाम आसित, विद्यालय निरीक्षक निरीक्षक किम नाम आसित, क्या नाम था, तो विद्यालय निरीक्षक कह गाइल्स नामना आसित या विद्यालय निरीक्षकस्य नाम गाइल्स आसित, आप ऐसे भी लिख सकते हो। तो ये है गाइल्स, ठीक है, ये आपको याद रखना है। क्वेश्चन नंबर सेवन आता है कि विद्यालय निरीक्षकेन किम अकथयत, विद्यालय निरीक्षक ने क्या कहा, कि ने महात्मा गांधी को क्या कहा, तो विद्यालय निरीक्षकेन पंच शब्दानाम वर्ण विन्यासम शुद्ध लिखितुम अकथयत, कि विद्यालय निरीक्षक थे यानी कि जो भी निरीक्षक थे, जो टीचर बन के आए थे वहाँ पर, पर इंस्पेक्टर बन के आए थे, उन्होंने पांच शब्दों के वर्ण विन्यास को शुद्ध लिखने में, लिखने के लिए कहा था। बच्चों से कहा कि पांच शब्द को शब्द जो वर्ण विन्यास है वो कर लीजिए, यानी कि पांच शब्दों को शुद्ध लिख लीजिए वर्ण विन्यास की तरह से। लेकिन महात्मा गांधी ने क्या करा था, जो कैटल शब्द था वो गलत लिखा था, ठीक है। अब कैटल शब्द गलत लिखने के बाद टीचर ने कहा कि आप इसे सही कर दीजिए। महात्मा गांधी तो हरिश्चंद्र नाटक देखकर आए थे, उनसे प्रेरणा लेकर आए थे, तो वो कैसे उसे सही कर सकते थे, उन्होंने सही नहीं किया और वे उनके शिक्षकों के क्रोध के भाजन बन गए थे। आगे चलिए बच्चों, क्वेश्चन नंबर एट, महात्मा गांधी नेटाल नगरे कदा आगच्छत? महात्मा गांधी नेटाल नगर में कब आए थे? तो महात्मा गांधी नेटाल नगरे अठारह सौ तिरानवे तमे ख्रीष्टाब्दे ईस्वी अप्रैल मासे आगच्छत, अप्रैल महीने में आए थे। क्वेश्चन नंबर नाइन आता है, गांधी महोदय दक्षिण अफ्रीका देशम कदा व्यसरजत? कि गांधी महोदय ने अपनी दक्षिण अफ्रीका को कब छोड़ा? मतलब जब दक्षिण अफ्रीका की यात्रा कर रहे थे, वो वहां पर पढ़ाई के लिए गए थे, तो उन्हें, उन्होंने उसे कब छोड़ा था? तो कब छोड़ा था? गांधी महोदय दक्षिण अफ्रीका देशम 1914 तमे ख्रीष्टाब्दे ईस्वी व्यसरजत, उस समय छोड़ा था, 1914 ईस्वी में उन्हें छोड़ा था। आगे देखिए क्वेश्चन नंबर टेन, गांधी महोदय केन यानेन कुत्र गत या धूम यानेन गांधी कुत्र गत? कि धूम यान किसे बोलते हैं? ट्रेन को, जो रेलगाड़ी होती है उसे क्या बोलते हैं? धूमयान। और किस गाड़ी से? कुत्र, कुत्र कहाँ गए? केन गाड़ी, कौन सी गाड़ी से कहाँ गए थे? तो हमें क्या लिखना है कि गांधी महोदय धूमयानेन, केन की जगह आ गया धूमयानेन, और कुत्र के लिए आ गया प्रिटोरिया नगरम प्रतिगतः। प्रिटोरिया ट्रेन से कहाँ जा रहे थे, वो कहाँ जाते थे? प्रिटोरिया नगर, प्रिटोरिया नामक नगर में जा रहे थे। क्वेश्चन नंबर इलेवन आता है, गांधी महोदय विद्वेषस्य स्थाने कम उप, उपादिशत। उन्होंने गांधी महोदय ने यानी कि गांधी जी ने कहा, क्या कहा कि विद्वेष के स्थान पर आपको क्या अपनाना चाहिए? कि उन्होंने कहा कि सत्य का आचरण करो, विद्वेष के स्थान पर आपको प्रेम का आचरण करना चाहिए कि आपको विरोध प्रकट हो रहा है, आपके साथ अत्याचार हो रहा है, तो फिर भी आपको प्रेम प्रकट करना है, ठीक है। आपको हिंसा का, हिंसा का जवाब हिंसा से नहीं देना है, अहिंसा से देना है। तो देखिए आंसर क्या है कि गांधी महोदय विद्वेषस्य, विद्वेषस्य स्थाने कम, कम की जगह क्या आएगा? प्रेमाचरम, प्रेमाचरम उपाधिश। तो कम की जगह सिर्फ और सिर्फ आपको क्या लिखना है? प्रेमाचरम लिखना है। आगे चलते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व। तो क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व क्या कह रहा है बच्चों कि गांधी महोदय कतमे ख्रीष्टाब्दे स्वर्गगतः, किस ईस्वी में स्वर्ग सिधार गए थे? तो गांधी महोदय 1948 तमे ख्रीष्टाब्दे जनवरी मासस्य त्रिंशे दिनांके संध्याया समय स्वर्गगत के 1948 के 30 जनवरी को, 30 तारीख जो जनवरी महीने की थी, जनवरी महीने की 30 तारीख को शाम की बेला में स्वर्गगत, स्वर्ग सिधार गए थे।
क्वेश्चन नंबर थर्टीन आता है कि गांधी, महात्मा गांधी किम किम वाक्यम उच्चारण स्वर्ग जगाम, कि महात्मा गांधी जब स्वर्ग सिधार रहे थे तो कौन सा वाक्य उन्होंने उच्चारित किया था? कौन सा किया था? हे राम। ठीक है, तो महात्मा गांधी हे राम, हे राम वाक्य उच्चारण स्वर्ग जगाम। बस आपको किम की जगह क्या लिखना है? हे राम लिखना है। आगे देखिए बच्चों क्वेश्चन नंबर फोर्टीन, क्वेश्चन नंबर फोर्टीन देखिए, अब ये कई तरह से एग्जाम में आ सकता है, लेकिन इसका आंसर एक तरह का ही होगा, इसलिए सारे क्वेश्चन यहाँ पर दिए गए हैं। फोर्टीन क्वेश्चन है कि महात्मा न पितु की नाम आसीत, या महात्मा गांधी न पिता का आसीत, या महात्मा पितुर नाम किम आसीत। तो एक ही आंसर है कि महात्मा पितुर नाम करमचंद गांधी आसीत। क्या नाम है? करमचंद गांधी। तो महात्मनः पितु नाम करमचंद गांधी आसीत। प्रश्न नंबर, क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन है कि महात्मा न पूर्ण नाम किम आसीत। हम तो गांधी जी गांधी जी बोलते हैं, है ना, या महात्मा गांधी बोलते हैं। तो महात्मा का, महात्मा गांधी का पूरा नाम क्या था? मोहनदास करमचंद गांधी। मोहनदास उनका स्वयं का नाम था, करमचंद उनके पिता का नाम था और गांधी उनका सरनेम था। तो क्या नाम था? महात्मन, यहाँ आ जाएगा महात्मन, महात्मन पूर्ण नाम मोहनदास करमचंद, यहाँ आ जाएगा, थोड़ा सा गड़बड़ हो गया है, करमचंद गांधी। महात्मन पूर्ण नाम मोहनदास करमचंद गांधी आसित। आगे देखिए बच्चों क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन, गाइल्स का आसित। गाइल्स कौन था भाई? विद्यालय निरीक्षक का। कौन था वो? एक तरह से स्कूल इंस्पेक्टर था। तो क्या लिखेंगे यहाँ पर? गाइल्स विद्यालय निरीक्षक आसित। क्वेश्चन नंबर सेवनटीन आता है, महात्मा न गांधी न पिता कीदृश आसित। इस तरह उनके पिता कैसे थे? तो महात्मा न गांधी ना पिता सद्गुणी आसित। उनके पिता कैसे थे? सद्गुणी थे, यानी कि सद्गुण का आचरण करने वाले थे। तो देखिए बच्चों, ये हमारे वन लाइन आंसर हो चुके हैं। अब चलते हैं हम यहाँ एमसीक्यूज की तरफ। तो महा पहला जो क्वेश्चन आता है वो आता है कि महात्मन संस्मरणानि शीर्षक पाठ का नायक कौन है? कौन है यहाँ पर? जनक, महात्मा गांधी, जीमूतवाहन या Parshuram? Mahatma Gandhi. Question number second है कि महात्मा संस्मरणानि पाठ की कथा का स्रोत क्या है? राष्ट्रपिता नामक पुस्तक, महात्मा गांधी नामक पुस्तक, बापू नामक पुस्तक, या इनमें से कोई नहीं? आराम से बता सकते हो आप कि बापू नामक पुस्तक, क्योंकि सारांश में हमने सब कुछ पढ़ा है। विद्यालय निरीक्षक गाइल्स क्यों आया था? अध्यापकों की उपस्थिति देखने के लिए? नहीं। छात्रों की उपस्थिति? बिल्कुल नहीं। छात्रों का वर्ण विन्यास जानने के लिए या फिर छात्रों को पुरस्कार बांटने के लिए? ये देखिएगा आंसर सही है हमारा, क्या है? छात्रों का वर्ण विन्यास जानने के लिए। अगला क्वेश्चन है यहाँ पर क्वेश्चन नंबर फोर कि गांधी जी हमेशा क्या बोलते थे? क्या बोलते थे? राम नाम, सत्य, मधुर वचन या जय हिंद? वे सत्य बोलते थे। क्या बोलते थे? सत्य बोलते थे।
क्वेश्चन नंबर फाइव आता है कि महात्मा गांधी को अपने शिक्षकों का कोप भाजन क्यों बनना पड़ा? क्यों बनना पड़ा था? यानी कि उनको क्रोध क्यों आया था? विद्यालय निरीक्षक के झूठ बोलने के कारण नहीं, वर्ण विन्यास की नकल करने के कारण बिल्कुल नहीं, ये भी नहीं है और ये भी नहीं है। वर्ण विन्यास की नकल न करने से उसे गलत लिखने के कारण, बिल्कुल इसलिए, और शब्दों का अनुचित वर्ण विन्यास लिखने के कारण, बिल्कुल नहीं, ये मतलब नकल न करने के लिए, नकल न करके उसे गलत लिखने के कारण उन्हें, मतलब जो टीचर थे वो उनसे गुस्सा हो गए थे। आगे चलते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्स, अप्रैल अठारह सौ तिरानवे ईस्वी में गांधी जी कहाँ पहुंचे थे? प्रिटोरिया, पोरबंदर, नेटाल नगर या बंबई? वे कहाँ पहुंचे थे? नेटाल नगर पहुंचे थे। क्वेश्चन नंबर सेवन आता है कि गांधी जी प्रिटोरिया नगर जाते समय कौन सा टिकट लेकर रेल में बैठे थे? कौन सा टिकट? सामान्य श्रेणी का, द्वितीय श्रेणी का, प्रथम श्रेणी का या तृतीय? फर्स्ट क्लास का टिकट लिया था उन्होंने, प्रथम श्रेणी का, लेकिन जो साउथ अफ्रीका के लोग थे उन्होंने उनको वहां से धक्के मारकर बाहर निकाल दिया था। आगे देखते हैं बच्चों क्वेश्चन नंबर एट, दक्षिण अफ्रीका से महात्मा गांधी किस सन में स्वदेश लौटे थे? स्वदेश कब लौटे थे? 1948, बिल्कुल नहीं, ये तो उनकी मृत्यु का समय है। अठारह सौ तिरानवे, ये तो उनके नेटाल नगर पहुंचने का समय था, यानी कि जब भारत से वे साउथ अफ्रीका गए थे, साउथ अफ्रीका के नेटाल नगर में गए थे। अठारह सौ उनसत्तर ये उनके जन्म का समय था। तो यहाँ देखिए ये जो सन है आपका 1914, जब वे वापस भारत लौट चुके थे। क्वेश्चन नंबर नाइन आता है कि दक्षिण अफ्रीका से लौटकर महात्मा गांधी कई महीनों तक क्या करते रहे? क्या करते रहे थे? पुरोहितों के साथ, व्यापारियों के साथ और जो भिक्षुक थे उनके साथ में वे भारत भ्रमण करते रहे थे। क्या करते रहे थे? भारत भ्रमण। तो हम यहाँ पर क्या लिखेंगे? भारत भ्रमण, असहयोग आंदोलन, स्वदेशी आंदोलन या अहिंसा का प्रचार। वे भारत भ्रमण कर रहे थे। क्वेश्चन नंबर टेन आता है कि पंचनद प्रांते उग्रवादीना, पंचनद प्रांत क्या था? पंजाब। पंजाब में उग्रवादियों में समस्या आसित, समस्या थी। वाक्य में पंचनद प्रांत किसे कहा गया है? पंचनद प्रांत किसे कहा गया? उत्तर प्रदेश को, बिहार को, बंगाल को, पंजाब को। पंजाब को क्या कहा जाता है? पंचनद। और पंचनद क्यों कहा जाता है? क्योंकि वहां पर पांच नदियां बहती है, पांच नदियां हो, हो वहां से होकर गुजरती है, इसलिए उन्हें क्या कहा जाता है? पंचनद, यानी कि पंजाब। क्वेश्चन नंबर इलेवन है कि अद्यतन इवे गांधी काले अपि, काले अपि उग्रवादीना समस्या आसित में वाक्य पूर्ति होगी प्रांते। प्रांते क्या? यहाँ पर प्रांते किसके लिए आया है? अद्यतन इवे, यह इसके समान है, किसके समान है? पंजाब के लिए। किसके लिए आया है ये? पंजाब के लिए आया, पंचनद से आया है।
क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व आता है, रिक्त स्थान दिया हुआ है, संस्था कौन सी संस्था के लिए प्रत्येक जाति पुरुष वर्ग नारी नारी नीचयम च अकृष्टवर्ती में रिक्त स्थान में क्या आएगा? अब यहाँ पर कौन सी एक संस्था थी जो प्रत्येक जाति के पुरुष वर्ग और नारी और नारियों के लिए मतलब उत्कृष्ट कार्य कर रही थी? कौन सी संस्था थी? राष्ट्रीय क्रांति की? बिल्कुल नहीं। राष्ट्रीय महासभा? ये भी नहीं। स्वराज्य? नहीं। कांग्रेस संस्था थी। कौन सी थी यहाँ पर? कांग्रेस संस्था थी। क्वेश्चन नंबर थर्टीन आता है, मोहनदास कस्य शब्द से वर्ण विन्यास कर्तुम ना शक्नोत्, किस शब्द का वर्ण विन्यास करने में असमर्थ हो गए थे मोहनदास? मोहनदास यानी महात्मा गांधी। टैकल, गाइल्स, टेबल या कैटल? कैटल शब्द का वे वर्ण विन्यास नहीं कर पाए थे। आगे चलते बच्चों, क्वेश्चन नंबर फोर्टीन, नाटके नानेन अयम हरिश्चंद्र इव सत्यसंध जब भवितुमाकांक्ष में रिक्त स्थान में क्या आएगा? दानवीर, सच्चरित्र, अहिंसक या वीर? तो नाटक में जो हरिश्चंद्र है उनके लिए क्या आएगा? सच्चरित्र। हरिश्चंद्र कैसे थे? सच्चरित्र थे। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन आएगा कि महात्मा गांधी डैश नगरे जन्म लेवे, कौन से नगर में उन्होंने जन्म लिया था? पुणे नगर में, वर्धा में, बंबई में या पोरबंदर में? पोरबंदर में उन्होंने जन्म लिया था। यहाँ आ जाएगा पोरबंदर। लिखने की जरूरत नहीं है, मैं ऐसे लिख रही हूँ, ठीक है ना। क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन आता है कि मोहनदास सत्यप्रिय निर्भयो जातः, कैसे थे? मोहनदास जो थे वो सत्यप्रिय और निर्भय किसके समान थे वे? मातेव, भ्रातेव, पितेव या गुरुजन? पितेव, उनके पिता कैसे थे? सत्यप्रिय थे, सत्य का आचरण करने वाले और निर्भीक थे, वो किसी से डरने वाले नहीं थे। क्वेश्चन नंबर सेवनटीन आता है कि पुतली गांधी ना आसित, पुतली गांधी के कौन थी? पत्नी, माता, पुत्री या शिष्या? माता। पुतली बाई कौन थी? महात्मा गांधी की माता थी। क्वेश्चन नंबर एटीन आता है कि महात्मा ना पितुर नाम आसित, महात्मा का, महात्मा के पिता का नाम क्या था? करमचंद, धर्मचंद, कृष्णचंद्र, रामचंद्र। करमचंद याद हो गया होगा वैसे तो चैप्टर पूरा अच्छे से। आगे देखिए बच्चों, क्वेश्चन नंबर नाइनटीन, विद्यालय निरीक्षक आसित कौन थे? विद्यालय के निरीक्षक कौन थे भाई? स्टालिन, गाइल्स, पीटर या गजेंद्र? विद्यालय के निरीक्षक थे गाइल्स। गाइल्स महोदय आए थे और उन्होंने पांच शब्द दिए थे बच्चों को। पांच शब्दों में से कैटल शब्द महात्मा गांधी कैटल शब्द का वर्ण विन्यास नहीं कर पाए, नकल करवाई लेकिन नहीं की, गुस्सा हो गए टीचर, कम मार्क्स दिए होंगे, लेकिन आगे जाके वो जो बच्चा था यानी कि महात्मा गांधी थे वो सभी के प्रिय हो गए थे।
तो देखिए बच्चों, आज हमारे यहाँ पर UP BOARD tenth class Sanskrit में जो आ, संस्कृत कथा नाटक कौमुदी है, उसका जो फ़र्स्ट चैप्टर है महात्मन संस्मरणानि, उसको हमने अच्छे से पढ़ लिया है। और मैं आपसे यही फिर से यही पूछना चाहूँगी कि आप कमेंट बॉक्स में लिखकर ज़रूर बताइए कि आपको इसी तरह से पढ़ना है या पूरी जो संस्कृत अनुवाद है उसको हम डायरेक्टली अनुवाद करेंगे, लिखित रूप में नहीं करेंगे कि स्टोरी क्या बताई है। वैसे तो सारांश में सभी कुछ आ जाता है, जैसे हमने यहाँ पर अभी क्वेश्चन किए तो एक भी क्वेश्चन ऐसा नहीं था जो हमने सारांश में नहीं पढ़ा है और हमें समझ में नहीं आया है, तो इसलिए मुझे लगता है यही सही है। लेकिन फिर भी मैं आपका भी मंतव्य जानना चाहती हूँ, आपके विचार भी जानना चाहती हूँ, तो कमेंट बॉक्स में लिखकर ज़रूर बताइए। और आज की क्लास बच्चों यहीं समाप्त होती है। अगली क्लास में नया चैप्टर लेकर फिर से हाजिर होते हैं। तब तक के लिए thank you.